आज हम बनाएंगे चिकन लाजवाब। इस डिश को बनाने का तरीका बेहत आसान है और इसका स्वाद तो बस लाजवाब होगा। चलिए, देखते हैं कैसे कुछ आसान स्टेप्स में हम बना सकते हैं ये मज़ेदार रेसिपी जो आपके खाने का मज़ा दुगना कर देगी। सबसे पहले एक पैन में तेल गरम करें। पहले हम कटे हुए आलू को अच्छे से पांच मिनिट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि वह थोड़ा पक जाए। जब देल गरम हो जाए तब उसमें जीरा और कुछ खड़े मसाले जैसे तेज पत्ता, इलाइची और दाल चीनी डाले। जैसे ही ये मसाले तरकने लगे और अपनी खुशबू फैलाने लगे उसमें प्याज डाले। प्याज को धीमी आँच पर सुनहरा होने तक भूने। और अब इसमें टू टेबल स्पून अधरक लहसन का पैस्ट डाले। इस समय आपकी रसोई में एक अध़ध खुशबू फैलने लगेगी जो आपके और आपके परिवार के दिलों में गरमाहत लाएगी। अब कटे हुए टमाटर डाले। साथ ही हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और नमक भी मिलाएं। जैसे ही आप इन मसालों को टमाटर के साथ भूनेंगे, आपको उनके रंग में बदलाब देखने को मिलेगा। और टमाटर एकदम नरम हो जाएंगे। इस समय आपकी रसोई में मसालों की महक चारों ओर फैल चुकी होगी। जैसे किसी जादू ने सबको अपनी ओर खींच लिया हो और ये संकेत होगा कि आपकी डिश सही दिशा में जा रही है। अब मिरिनेट किया हुआ चिकन डालें और उसे मसालों में अच्छे से मिलाएं। धीमी आंच पर डखकर इसे पकने दें। जब चिकन पकने लगेगा तो मसालों की खुशबू उसमें समाने लगेगी और हर निवाले में स्वात का जादू बिखेरने लगेगा। ये वुक्षिन होगा जब आप चानते हैं कि आपकी मेहनत रंग ला रही है। अब हम इसमें हरी मिर्च और धनिया डालेंगे और उसे अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेंगे। आखिर में हाफ लीटर पानी मिलाकर मिक्स कर लेंगे और तीन विसल लेने के बाद आपका चिकन ला जबाब तैयार है। इसे गर्मा गरम रोटी, नान या चावल के साथ परोसें और इस स्वादिश डिश का आनंद लें। आपके परिवार और दोस्तों को ये डिश जरूर पसंद आएगी।